हलो दोस्तों यह हमारी टेलर फ्रेम की पहली किलास होने वाली है आज तो आपने टेलर फ्रेम तो पहले ही वीडियो में देखी लिया होगा मेरी अगर नहीं देखा तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा मैंने टेलर फ्रेम से तुली कुछ बाते बताई थी आपको तो आज हम शुरू करते हैं तो सबसे पहले में इन कौनों पर कुछ नंबर लिखने वाला हो कौनों पर नहीं बढ़ING पर ही कुछ नंबर लिखने वाला हो जिससे हमें counting में सहूलित होगी तो यहां पर मैं number 1 डालता हूं इस कोने पर 1 यहां पर number 2 डालता हूं मैं सिरी डाल देता हूँ नंबर 4 और यहां पर आएका नंबर 5 आपका 5 नंबर 6 नंबर 7 और नंबर 8 यह हमें काउंटिंग में स्थाफुलियत देगा इस वजाए से मैंने यह नंबर यहां पर लिखे हैं चलो में एक बार इसको लूट से लिख देता हूँ नंबर 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर 4 नंबर 5 नंबर 6 और नंबर 7 और नंबर 8 अब आपको किलरली दिखाई दे रहा होगा तो हमारे कोने पर जो नंबर आए वो थे नंबर 1 नंबर 3 नंबर 5 और नंबर 7 और जो हमारे बीच में नंबर आए हैं वह हैं 2 4 6 और 8 कोनों के और बीच के नंबर अलग-अलग है इस चीज़ को ध्यान रखना ठीक है अब हम अपनी टाइप्स निकालते में आपको दो तरह कि टाइप्स बताई थी पिछली वीडियो में तो आज हम अपनी टाइप्स 1 से ही स्टार्ट करेंगे क्योंकि काउंटिंग टाइप 1 से ही स्टार्ट होती है चलो तो यह टाइप्स आपको दिखाई दे रही है आई होप चलो मैं थोड़ा ऊपर करके दिखाता हूं यह आप यह नमबर होगा किस तरीके से लगाने के बाद आप समझ जाओगे लेकिन जहां इस स्पीट को हम करेंगे वहां पर हमारा नमबर शो होगा 123 जो भी नमबर है तो मैं सबसे पहले एक प्लेस करके आपको बताता हूं तो यह मैं इसको प्लेस करता हूं और मैं इसकी पीट रखता हूं बिलकुल कोने में कौने में कौन सा नमबर लिखा है वन तो यह क्या हुआ हमारा वन मैं केमरा नीचे लाकर दिखाता हूं वह हाइड जाधा हो रही है तो आप यह देखो यह कोने में बिलकुल आ रहा है त नमबर वन ठीक है अब देखो दोस्तों जरूरी नहीं कि इस कौने में ही नमबर वन आएगा पूरे टेलर फ्रेम पर आप कहीं भी प्लेस करो अगर उसकी शेप इस कौने की तरफ जाएगी तो वह नमबर वन होगा दुबारा बताता हूँ अगर आप कहीं भी प्लेस करते हैं मैंने यहां प्लेस किया है देखो इसकी शेप जो है कौने की तरफ आ दिये तो यह वन की वैल्यू है इस टाइम यह देखो वन की वैल्यू है यह पूरे टेलर फ्रेम पर कहीं भी यह प्लेस होती है तो यह यहां भी value 1 है इसकी क्योंकि इसकी shape जो है उसी कोने की तरफ इशारा कर दिया, इसकी back side जो है वह उसी कोने की तरफ है, तो इसकी value 1 हुई, ज्यान से देखो आपने, अब देखो दोनों बिल्कुल same, same, same है दोनों की shape एक ही तरफ है तो value 1 को show करता है, इसमें confuse आपको नहीं हो आपका confusion और अच्छे से clear हो जाएगा बस याद रखना यह numbers जो मैंने चारो तरफ लिखे हैं बाकी आपको घरते घरते पता चल जाएगा देखो मैं इसको इस कोने पर लिखता हूं और इसकी shape इस side करता हूं तो वहां भी यह one होगा अगर मैं यहां लिखों यहां भी वन है और यहां भी वन है कहीं भी बनादू मैं इसको तो यह depends अपने place से नहीं यह depends अपनी इसके बेंअगाए कि फान के लिए देख हमारी निमारी से प्सक्राप से लिए उससे राॉंड करते मैं यह वर हमारा नंबर से 2 हो फ्मार perform यह देखो इसकी back side सीधा इससे टकराती है यहां सीधा इससे तो यहां पर हमने पहले लिखा यहां रिखा यहां हमारा तु हुआ है ठीक है यहां तक अपको confusion clear वन के लिए यह कौणा लेना है तु के लिए इधर वपन के लिए यहां पड़ता और 2 के लिए सीधा इससे टकरा गया अब 3 के लिए हमें beats को यह 2 है हलका सा turn कर देना है और यह हमारा number 3 हुआ तो 3 हमने कहां लिखाता 3 हमने इस कोने पर लिखाता अब हम इसकी shape देखते हैं क्या वह कोने की तरफ indicate करती है यह नहीं अगर हम ध्यान से देखे हैं तो इसकी shape तो उस ही कोने की तरफ indicate करती है तो यह 3 हुआ इसकी back side बोदा रहे है 3 हुआ इसकी back side सीधी टकरा रही है 2 है और इसकी back side इस कोने पर है तो यह 4 अब हमारा next होने वाला है four, तो four के लिए भी हमें लेनी है और उसको three के place से turn कर देना है, यह मैं three के place से इसलिए कर रहा हूं ताकि आपको पता चले कि यह सिर्फ हलका हलका turn होता है, एक एक बार और अपनी shape बदलता है, यह देखो four जो है, वो सीधा उससे टकरा रहा है जाकर जहां पर हमने number four लिखा है, I hope आप पता चल रहा है कि यह number लिखना आपके लिए थोड़ा मददकार है, थोड़ा easy है इसको याद रखना, तो four सीधा उस shape से जाकर टकराता है, जबकि अब आप इन सभी shape को देखो सब अलग अलग है, एक एक turn हो आए सब में, अब five के लिए हमें four को थोड़ा सा turn कर देना है, इस सिर्फ, अब five के तर आएगा, हमने five देखा था उस कोने में, अब इसको देखते हैं, क्या यह उस कोने की तरफ indicate करता है, पीट, five की तरफ, तो यह हाँ, बिलकुल, यह उस तरफ indicate कर रहा है, इसका मतलब यह five हुआ, यह four की तरफ नही कि नहीं, यह तो four से टकरा गया, यह five से ही टकरा रहा है जाकर, अब six के लिए five को एक turn देना है, five वह इसको हलका सा turn देना है, यह simple हमारा six हो गया, अब six सीधा, इसमें तो आप बिलकुल अंदार आराम से लगा सकते हो, सीधा टकरा रहा है, six से जाकर, फिर भी मैं एक बार पैन से आपको दिखा देता हूं, बिलकुल सीधा, तो यह हमारा six हुआ, seven को भी six की shape को थोड़ा सा turn करना है, बस, यह six था हमारा, कहां पर, यहां हमारा six था, turn हुआ, seven हो गया, इसको भी हम place कर देते है, seven, seven कहा लिखा था हमने, seven हमारा corner में था, और क्या यह उस को ने की तरफ इंडिकेट करता है, कैसकी पीडिस कौने की तरफ है, हाँ, बिलकुल है, तो यह हमारा seven हुआ, जी देखो, जहां पर हमारा seven है, और यह भी उस तरफ इंडिकेट कर रहा है, तो यह हमारा seven है, आपको confusion कुछ हो, तो वीडियो रिपीट करके, दुबारा देख लेना, पर confusion नहीं होना चाहिए, कोई, और अगर आपको कुछ भी पूछना हो, आप comment section में पूछ सकते हो, तो यह पैन से भी बता दूँ मैं आपको, यह भी seven की तरफ इंडिकेट कर रहा है, तो यह हमारा seven, अब eight के लिए फिर वही हलका सा एक turn होगा, तो यह eight हो जाएगा, इसकी पी take side हो जाएगी, दोस्तों, इसमें one से लेकर eight तक होगी, यह nine तक कहूँ, मैं हलके हलके turn है, बस one से eight तक, यह देखो, इसको हलका सा घुमाया फिर, यह eight हो गया, अब यह सीधा इससे टकरा रहा है, अपनी back side से, यह सीधा, इससे टकरा रहा है, अपनी back side से, यह देखो, पहन लगा कर दिखाता हूँ, मैं आपको, इसमें भी आपको confusion clear, थोड़ा पास से देख लेजिएगा, तो यह हमारा eight, इसका भी clear है, seven यहाँ पर है, और यह एक ही round घुमा हुआ है, seven से, और यह eight की shape पर पहुँच गया, सीधा इससे टकराते हुए, अब अगर मैं इसको side में लिख दहूँ, तो यह आपको, और easily clear हो जाएगा, यह देखो, यह race की shape, अब यह अराम से आप सीधा आओ, और eight की तरफ, तो यहाँ तक हमारा eight clear है, अब nine के लिए हमें करना क्या है, नाइन के लिए हमें, जो हमने number one place किया था, वहीं place होगा nine हमारा, लेकिन अपनी shape को change कर गए, पहले हमने यहाँ से place किया था, इसको उठी हुई side से, अब हमें, दो डोड जो है, यहाँ से place करना है, इसको number one वाल corner पर, इस corner पर हमें इसको place करना है, कि यह इस corner को indicate करे, अपनी back side से, तो हमने इसको place किया, यह देखो, यह बिल्कुल, sorry, यह थोड़ा खराब है, यह जो beats है, वो थोड़ा sorry, dots जो है, ठीक से उभन नहीं जाए, दूसरा मैं लेता हूँ, हाँ, यह dots अच्छे, तो यहाँ प और यह हमारा place हो चुका है, और अब आप इसको देखो, कि यह दो जो dot है, देखो, सभी में जो है, वो थोड़ा ऊपर सा उभरा हुआ है, पर इस पर dot है, और यह दो dot है, इसकी shape इसको ने पर है, पर यह हमारा ultra है, मैं आपको pen से दिखाता हूँ, देखो, जब dots ऊपर की त हमें सिर्फ परक इतना है, कि इसकी जो है, इसका यह kona ऊपर है, और यह, हाँ, और इसकी जो है, यह dots ऊपर है, मैं इसके बराबर में आपको place करके दिखाता हूँ, यह समझने के लिए सिर्फ, तो आप देखो, दोनों की shape जो है, वो एक ही जगा है, लेकिन दोनों में फरक सिर्फ इतना है, वो उल्टा है, और वो सीधा है, तो इससे आप में आसानी से इन दोनों में फरक कर लोगे, और आई होप आपको याद रहेगा 9 क्या है, अब 0 के लिए हमें इसको 2 के place पर करना है, मैं इसको इसके बराबर में place कर देता हूँ, तो यह देखो, यह 0 के होगा है, चैन्ज है थोड़ा सा, इस वज़ा से सिर्फ इसमें यही फरक है, और कुछ नहीं, तो हम इसको 9 हमारा हो गया, अब 10 अपना complete कर लेता है, 10 के लिए मैं 1 और 0, 0, जो की हम सीख चुके हैं, और यह हमारा 10 होगा, तो इसी के साथ यह हमारा 10 भी complete हो गया, तो दोस्तों यह हमारा 10 तक complete, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और 10, उम्मीद आपको अच्छी लग यह वीडियो और आप से मिलता हैं नेक्स्ट वीडियो में, दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और जादा से जादा इसको शेर करना, तूसरों तक पहुचाना, मैं आप से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में,